C.I.E.T. N.C.E.R.T. के जरिए पेश है सफ़ा नंबर 103, सबक 17, पैदल से हवाई जहास तक हमारी जरूरतیں एक जगह रहने से पूरी नहीं होते, इसलिए हमें एक जगह से दूसरी जगह जाने की जरूरत पड़ती है पहले इनसान हर जगह पैदल ही आता जाता था सामान भी वो अपने सर या पीट पर लात कर ले जाता था एक जमाने तक इसी तरह इनसान का काम चलता रहा अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए उसने आस पास का जाइजा लिया तो उसकी समझ में ये बात आई कि कुछ जानवर सवारी और बोज ढोने के कामा सकते हैं उसने घोड़े, हाथी, बैल, हूंट और खचर वगएरा जैसे जानवरों से काम लेना शुरू किया लेकिन इसमें मुश्किल ये थी कि दूर जाने में बहुत वक्त लग जाता था इनसान के शौर ने तरक्य की तो उसने पहिया इजात कर लिया फिर उसने दो पहियों पर चलने वाली गाड़िया बना ली उन गाड़ियों को जानवर खीचने लगे अब भारी से भारी सामान और ज्यादा से ज्यादा लोग इन सवारियों के जरिये आसानी से एक जगा से दूसरी जगा आने जाने लगे जब इनसान को भाब की कुवत का अंदाज़ा हुआ तो उसने भाब से चलने वाला इंजन बना लिया जेम्स वाट नाम के एक आदमी ने इस इंजन में कई तबदीलियां की और ये साबित कर दिया कि भाब के कुवत से कम वक्त में बहुत सा काम लिया जा सकता है लोगों ने सोचा कि जब एक जगा रख कर इस इंजन से काम लिया जा सकता है तो इसकी मदद से पहिये को भी ज़्यादा तेजी से चलाया जा सकता है 18 सदी के आखिर में इनसान ने इस ख्याल को भी सच कर दिखाया और सड़कों पर भाब की ताकत से चलने वाली मोटर गाड़ियां दिखाई देने लगी जेम्स वाट भाब के इंजन से गाड़ी खीचने का भी काम लेना चाहता था लेकिन बूड़ा हो जाने की वज़ा से उसे इस काम को पूरा करने का वक्त ना मिल सका और उसका इंतकाल हो गया जेम्स वाट का एक साथी फिल्टन इस इंजन से पानी में कश्टी चलाना चाहता था पहले तो लोगों ने फिल्टन के इस ख्याल का मज़ा पुड़ाया चला कर दिखाती अभी इंजन से गाड़ी खीचने का काम बाकी था ये काम जौर्ज स्टी फैंसन ने पूरा कर दिखाया उसे यقीन था कि भाब का इंजन गाड़ीों को खीच सकता है आखिरकार उसने ऐसा इंजन बना ही लिया जिससे गाड़ी खीची जा सकती थी भाप का ये इंजन पहली बार कोईली की गाड़ी खीचने के काम में लाया गया जोर्जिस्टी फैंसन ने सोचा अब ऐसा इंजन बनाना चाहिए जो सवारी गाड़ियां भी खीच सके इस मरतबा उसने पहले से कहीं अच्छा इंजन बनाया इंजन के पीछे सवारों से भरी कोई गाड़ी भी लगा दी और फिर उसने उस गाड़ी को चला कर दिखाया ये पहली रेल गाड़ी थी इंसान को ये खयाल बहुत दिन से था कि परिंदों की तरह वो भी हवा में उड़ सकता है कहा जाता है कि एक बार उसने परिंदों के बहुत से परजमा किये और उन्हें अपने बाजूँँ से बांद कर उँचाई से कूद कर उड़ने की कोशिश की लेकिन अपनी इस पहली कोशिश में वो नाकाम रहा और जमीन पर आगिरा फिर भी इनसान ने हमत नहीं हरी और हवा में उड़ने के लिए उसने अपनी कोशिशें बराबर जारी रखी आखिरकार 1903 में दो अमरीकी भाई विल्बर राइट और आर्विल राइट एक ऐसी मशीन बनाने में कामियाब हो गए जो पैटरोल की मदद से उर सकती थी इन दोनों भाईयों के खुशी की उस वक्त इंतहा ना रही जब उन्होंने 1908 में हवाई जहाज वड़ा कर ये साबित कर दिया कि इनसान हवा में भी सफर कर सकता है इस तरह इनसान ने जमीन पानी और हवा में सफर करने के लिए बेहतर से बेहतर जराय भी पैदा कर लिये हैं ये सच है कोशिश करते रहने से इनसान बहुत कुछ कर सकता है सफ़ा नंबर 106 एक लवज और मानी शवूर अकल तमीज इजाद नई चीज बनाना नई बात पैदा करना तबदीली फर्क उवत ताकत जोर ताज्युब हैरत हैरानी आखिरकार नतीजे के तौर पर इंतहा हद जराय जर्ये की जमा वसीला दो सोचिए, बताइए और लिखिए अलिफ पहले जमाने में इंसान हर जगा कैसे जाता था बे बोज ढोने के लिए इंसान किन जानवरों का इस्तिमाल करता था जी पहियों से इंसान ने किस चीज की इजाद की भाब के इंजन से गाड़ी खीचने का काम किस ने लिया हे राइड ब्रादरान ने कौन सी मशीन बनाई तीन इन जमलों को सही लवजों से मुकमल कीजिए अलिफ पहले इंसान हर जगा खाली जगा ही आता जाता था पैदल या सवारी से सफ़ा नंबर एक सो साथ बे इसमें खाली जगा ये थी के दूर जाने में बहुत वक्त लग जाता था आसानी या मुश्किल जीम पहले तो लोगों ने फिल्टन के इस खाली जगा का मजा को राया खयाल या खुशी दाल इंजन के पीछे सवारों से खाली जगा कोई गाड़ी भी लगाती खाली या भरी हे हवा में उड़ने के लिए इंसान ने अपनी कोशिशें खाली जगा जारी रखी कभी कभी या बराबर चार यहां कुछ लवजों की जमा दी गई है उनके वाहिद बनाईए जरूरियात मुश्किलात आवकात इजादात तरक्यात खयालात जराए पांच पढ़िये, समझिये और लिखिये अलिफ जहास के जरीये लंबा सफर कम वक्त में तै करते हैं बे भाब के कुवत से बहुत सारे काम लेते हैं जीम बहुत से इन जन बिजली से चलते हैं इन जुम्लों में करते हैं लेते हैं चलते हैं फेल हैं इनसे ये जाहिर होता है कि काम जारी है ऐसे फेल को हाल कहते हैं वो फेल जो मौजूदा जमाने में किया जा रहा हो उसको फेल हाल कहते हैं यहां कुछ जुमले दिये गए हैं बताईए कि ये जुमले माजी के हैं या हाल के अलिफ पुराने जमाने में इनसान पैदल सफर करता था बे मौजूदा जमाने में इनसान सवारी से चलता है सफ़ा नंबर 108 जीम इनसानी शवूर ने पहिया इजाद किया डाल इंजन से कष्टी चलती है छे सफर के पाँच जराय के नाम लिखिए साथ यहां कुछ तस्वीरे दी गई है इन तस्वीरों पर दो-दो जुमले लिखिए पहली तस्वीर में बेल गाड़ी दी गई है दूसरी तस्वीर में एक घोड़ा दिखाया गया है तीसरी तस्वीर में रेल गाड़ी दिखाई गई है चौती तस्वीर हवाई जहास की है सफ़ा नंबर 109 आठ अलिफ और बे के हिस्सों को मिला कर सही जुमले बनाईए और उन्हें खाली जगहों में लिखिए अलिफ एक जमाने तक इसी तरह जब इनसान को भाब की कुवत का अंदाजा हुआ जेम्स वाट भाब के इंजन से इनसान को ये खयाल बहुत दिन से था के परिंदों की बे गाड़ी खीचने का भी काम लेना चाहता था तरहा वो भी हवा में उड़ सकता है इनसान का काम चलता रहा तो उसने भाब से चलने वाला इंजन बना लिया नौ यहां आठ मन्जिला इमारत दी गई है इस आठ मन्जिला इमारत की आखरी मन्जिल पर पहुँचने के लिए हर मन्जिल पर ऐसे दो अलफाज के गिर्द दाइरे बनाईए जो मुतजाद हो सफ़ा नंबर एक सो दस दस बलन दावास से पढ़िये और खुशखत लिखिये जाइजा शवूर इजाफा जर्ये ताजब इजाद इसी के साथ ये सबक यहीं पर खत्म हुआ अभी आप सुन रहे थे सबक सत्रा पैदल से हवाई जहास तक समय रिकॉर्डिस्ट बतिलैंग लिंग्डो समय फनकार परवेज गोहर और शिमायला परवेज एडिटिंग हिदायतकार और तखलीककार विमलेश चौधरी पेशकरदा CIET NCERT नई दिल्ली भारत